Hello parents and welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं pacifier के बारे में। Pacifier क्या है, क्या बच्चों के लिए pacifier use करना सही है, एडवांटेज डिसएडवांटेज, कब से आप बच्चे के लिए pacifier use कर सकते हैं, ये सब कुछ आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। एक्चुअली pacifier को लेके बहुत सारे पेरेंट्स के मन में बहुत सारे सवाल होते हैं, तो इसलिए इस टॉपिक के ऊपर एक अलग वीडियो होना ज़रूर चाहिए ताकि हर एक सवालों का जवाब आपको एक ही वीडियो में मिल जाए। तो इसलिए आज इस वीडियो में हम लोग pacifier के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए, पसंद आने पर लाइक ज़रूर कर दीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले तो pacifier या सूदर क्या है? Pacifier को सूदर भी बोला जाता है। तो pacifier या सूदर क्या है? Pacifier एक रबड़, सिलिकॉन या प्लास्टिक का निपल सब्स्टिट्यूट है जो बच्चों को सक करने के लिए दिया जाता है ताकि बच्चे शांत रहें। यूजुअली pacifier का तीन पार्ट होता है, इलोंगेटेड टिट, माउथ सील्ड और हैंडल। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो, ये है एक pacifier या सूदर। अब ये जो pacifier या सूदर है वो बच्चों के लिए क्यों यूज़ किया जाता है, क्या-क्या फ़ायदे हैं pacifier का? यूजुअली pacifier use किया जाता है बच्चों को शांत करने के लिए। मतलब बच्चा अगर बहुत रो रहा है तो आप उसे pacifier दे सकते हो। Pacifier बच्चा अगर सक करेगा तो वो ऑब्वियसली शांत रहेगा, नहीं रोएगा।
बच्चे को अगर भूख ना लगी हो फिर भी अगर बच्चे को pacifier जैसा कुछ बच्चे को सक करने दिया जाए तो सकिंग मोशन से बच्चे कंफर्ट फील करते हैं और वो शांत रहते हैं।
तो इसीलिए पेरेंट्स जो है वो pacifier देते हैं बच्चों को ताकि बच्चा शांत रहे। यूजुअली जो बच्चे बहुत ज़्यादा फंसी होते हैं उनके लिए pacifier बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि अगर बच्चा कुछ शक करेगा तो वो रोएगा भी नहीं, बच्चा बिल्कुल शांत रहेगा। इसलिए ज़्यादातर पेरेंट्स बच्चों को शांत करने के लिए pacifier दे देते हैं ताकि बच्चा pacifier सक करते रहे और बिल्कुल रोए ना, शांत रहे। बेबी को सुलाने के लिए भी pacifier use किया जाता है। मतलब baby pacifier सक करते करते इजीली सो जाते हैं, तो बच्चे को सुलाना भी आसान होता है pacifier के साथ। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो ब्रेस्ट फीड करते करते सोना पसंद करते हैं। मतलब जब भी बच्चे को सोना है तब भी बच्चे को ब्रेस्ट फीडिंग करना होता है, जो कि मदर्स के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। तो इसीलिए उन बच्चों को आप pacifier दे सकते हैं ताकि बच्चा pacifier सक करते करते ईजिली सो जाए। तो पेरेंट्स बच्चों को ईजिली सुलाने के लिए भी pacifier use करते हैं। Pacifier बच्चों को कंफर्ट देने के लिए भी यूज़ किया जाता है। मतलब बच्चे को स्ट्रेस रिलीफ के लिए भी pacifier दिया जाता है ताकि बच्चा बिल्कुल शांत रहे, रोए ना, उसका स्ट्रेस रिलीफ हो।
कोई भी पेन अगर बच्चे को हो रहा है तो उस पेन से रिलीफ देने के लिए भी बच्चे को pacifier दिया जाता है। मतलब बच्चा अगर कुछ शक करेगा तो बच्चे को अगर कोई प्रॉब्लम है, पेन है, तो ये सब कुछ बच्चा थोड़ी देर के लिए ही सही वो भूल जाते हैं। मतलब
पेन रिलीफ करने के लिए या स्ट्रेस रिलीफ करने के लिए बच्चों को pacifier दिया जा सकता है ताकि बच्चा शांत रहे। इस सब के अलावा pacifier also helps reduce the risk of SIDS. तो ये
तो गए pacifier के कुछ एडवांटेज यानी कि फ़ायदे। अब pacifier यूज़ करने का कुछ डिसएडवांटेज भी होता है, जैसे कि यूजुअली pacifier एक ऐसी हैंडी चीज़ है जिससे कि इजीली आप अपने बच्चे को शांत करा सकते हैं। मतलब बच्चा रोए जा रहा है, आप उसको pacifier दे दिया आपने और बिल्कुल शांत हो गया। बट हमें ये समझना होगा कि बच्चा जब रो रहा है तब मतलब उसको कोई प्रॉब्लम है, क्योंकि उसका जो रोना है वो ही उसका लैंग्वेज है। बच्चा अगर रो रहा है तो मतलब वो आपको कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है। अगर आप उसे pacifier दे देंगे तो वो जो प्रॉब्लम है वो आप अनसुना कर रहे हो। मतलब बच्चा pacifier से थोड़ी देर के लिए शांत तो हो जाएगा, बट उसका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं होगा। आप नेचुरली भी बच्चे को शांत कर सकते हो। जिस वजह से बच्चा रो रहा है उस वजह को आपको समझना है, प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है, बस बच्चा बिल्कुल शांत हो जाएगा। बट अगर आप उसे pacifier दे देंगे तो किस वजह से बच्चा रो रहा था वो आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि pacifier बच्चे को शांत तो कर सकता है बट उसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकता। सेकेंडली, बेबी को pacifier की आदत लग सकती है। वैसे भी बच्चों के साथ इतनी सारी चीज़ें होती है जो देखना होता है, ऊपर से एक और pacifier की आदत आप बच्चे को क्यों लगाना चाहोगे। वैसे भी बच्चे को किसी चीज़ के ऊपर ज़्यादा डिपेंड नहीं करना चाहिए, इसीलिए pacifier जैसी चीज़ों की आदत आपको बच्चे को लगाना मुझे नहीं लगता है कि सही होगा। ध्यान से यूज़ कीजिए ताकि बिल्कुल आदत ना पड़ जाए बच्चे को pacifier की, बाद में ये आदत छुड़वाने के लिए आपको फिर से कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। बेबी के नैप के समय भी pacifier यूज़ करना सही नहीं होता है, क्योंकि बच्चा जब सोता है तब pacifier सक करते करते सो जाता है, फिर बाद में जब आप वो pacifier उसके मुंह से निकालने जाओगे तब उसका नींद टूट सकता है। ऐसे बार-बार अगर बच्चे का नींद टूटेगा, मतलब अगर स्लीप में डिस्टर्ब होगा, तो इसका असर उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट पे भी पड़ेगा, क्योंकि हम सबको पता है कि बच्चे के लिए सोना कितनी ज़रूरी है, मतलब उसको परफेक्ट टाइम पे एक स्लीप लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, टाइम टू टाइम, ताकि उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट अच्छे से हो। ऐसे अगर बार-बार बच्चे का नींद टूटेगा, मतलब जब भी बच्चा सक करते करते pacifier सक करते करते सो गया है, आपको कभी ना कभी तो वो pacifier उसके मुंह से निकालना ही पड़ेगा। जैसे ही आप निकालने जाओगे उसका नींद टूट सकता है, और ऐसे बार-बार अगर बच्चे का नींद डिस्टर्ब होगा तो इसका असर उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट पे पड़ सकता है। तो इसीलिए ये जो नैप के समय pacifier बच्चे को दिया जाता है ताकि बच्चा सक करते करते सो जाए, ये आदत भी सही आदत नहीं है। Pacifier मिडिल ईयर इन्फेक्शन का रिस्क भी बढ़ा देता है। Pacifier अगर ज़्यादा यूज़ किया जाए तो बच्चों में मिडिल ईयर इन्फेक्शन हो सकता है।
और हाँ, pacifier हमेशा कंट्रोल में रह के ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि pacifier ज़्यादा यूज़ करने से उसका असर ब्रेस्ट फीडिंग पर भी पड़ सकता है। आप बच्चे के बर्थ के तीन या चार वीक के बाद से ही pacifier यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चे के लिए। बट हाँ, pacifier यूज़ करते टाइम आपको कुछ बातों के ऊपर खास ध्यान रखना है, जैसे कि नंबर वन, pacifier आपको ऑब्वियसली, अ, कंट्रोल में रह के यूज़ करना चाहिए ताकि pacifier का आदत आपके बच्चे को ना लगे। सेकेंडली, अ, pacifier आपको बहुत अच्छी ब्रांड का यूज़ करना चाहिए, बहुत अच्छी क्वालिटी का यूज़ करना चाहिए। कोई भी pacifier उठा के आप अपने बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हो ऐसा नहीं होना चाहिए। जो भी pacifier आप अपने बच्चे के लिए यूज़ करने जा रहे हो वो अच्छी क्वालिटी का हो, अच्छी ब्रांड का हो, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगर आप प्लास्टिक pacifier यूज़ करना चाहते हो अपने बच्चे के लिए तो वो ज़रूर बी पी ए फ्री होना चाहिए। और pacifier आप अपने बच्चे के लिए जब भी यूज़ करोगे वो अच्छे से क्लीन करके, स्टेरिलाइज करके ही यूज़ करोगे, और इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। मतलब, अ, pacifier बिना क्लीन किए, बिना स्टेरिलाइज किए बच्चे के लिए कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए। अब अगर यहाँ पे मैं अपनी एक्सपीरियंस की बात करूँ तो मैंने कभी भी ममम के लिए pacifier यूज़ नहीं किया है, क्योंकि मुझे pacifier की कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई है। मैंने एक लिया था बट मैंने कभी भी यूज़ नहीं किया है। वो मैंने जैसे लिया था वैसे ही अभी भी पड़ा हुआ है, मैंने कभी भी यूज़ नहीं किया। जब वो रोती थी मैं नेचुरली कोशिश करती थी उसको शांत कराने की, उसकी जो प्रॉब्लम है, क्यों रो रही है, वो समझ के उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके मैं उसको शांत कराने की कोशिश करती थी। तो इसीलिए मुझे पर्सनली कभी भी, अ, pacifier की ज़रूरत नहीं महसूस हुई मम्मम के लिए। बट ऐसे बहुत सारे पेरेंट्स हैं जो pacifier यूज़ करते हैं और सक्सेसफुली छुड़वा भी देते हैं इसकी आदत। Pacifier बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ़ है, आप चाहो तो आप अपने बच्चे के लिए यूज़ कर सकते हो। मतलब अगर आपको ये लगे कि आपके बच्चे को pacifier की ज़रूरत है तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ़ है। मैंने नहीं किया है क्योंकि मुझे कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई है। बट हाँ, उन बच्चों के लिए pacifier बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है जो अपना फिंगर सक करते हैं। मतलब ऐसे बच्चे होते हैं ना जो न, जिन्हें भूख भी नहीं है बट फिर भी वो अपना फिंगर सक करते रहते हैं। मैंने यहाँ तक देखा है और इनफैक्ट मैंने खुद देखा है कि, अ, एक बच्चे को मैंने देखा था जिसका ये वाला जो फिंगर है वो बिल्कुल सिकुड़ गया था, क्योंकि वो हमेशा इस फिंगर को सक करता रहता था। तो ये वाला जो फिंगर है वो बिल्कुल सिकुड़ गया था। वैसे तो वो जब बड़ा हुआ वो फिंगर बिल्कुल ठीक हो गया। तो जिन बच्चों को ये आदत है कि हमेशा वो अपना फिंगर सक करते रहते हैं बेवजह, भूख ना लगने पर भी, उन बच्चों के लिए आप pacifier यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप अपने बच्चे को pacifier दे देंगे तो वो कम से कम फिंगर नहीं सक करेगा। तो शायद ये जो फिंगर सक करने की आदत है वो pacifier की वजह से छूट जाए, तो आप उन बच्चों के लिए pacifier यूज़ कर सकते हैं।
तो बस आज के वीडियो में इतना ही। I am sure कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। इस वीडियो में मैंने pacifier के ऊपर डिटेल में डिस्कस किया है। होप कि आप लोगों का जो भी कंफ्यूजन था या जो भी सवाल था pacifier को लेके, इस वीडियो को देखने के बाद वो सारे कंफ्यूजन दूर हो चुका होगा। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स तक पहुंचाइएगा। Thank you for watching.